Kaise हो आप Sab? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। और बात करेंगे crypto मार्केट की, बिटकॉइन की, और मार्केट में चल क्या रहा है, हो क्या रहा है, क्या सेंटीमेंट बना हुआ है इस टाइम पे। और जहाँ तक हम बात करते हैं, फर्स्ट वीक जा चुका है सितंबर मंथ का, और आप देखो कल रात को यहाँ पे गेम हुआ और जिस गेम की हम बात कर रहे थे और गेम के एक्सपेक्टेशन थे, आप देखो पच्चीस हज़ार तीन सौ तक, जो पच्चीस हज़ार पाँच सौ छः सौ पे लॉन्ग के ट्रेड लग रहे थे उनको एक तरह से सफाया कर दिया पच्चीस हज़ार तीन सौ तक जाके। Twenty five thousand one hundred and sixty six का बिटकॉइन का लो लगा हुआ है और तीन सौ तक बिटकॉइन जाता है और वापस आ जाता है। और तीन सौ का लो लगाने के बाद उसी एक घंटे के अंदर लेवल छब्बीस हज़ार पे भी पहुंच गए। मतलब जो यहाँ पे शॉर्ट्स की पोजीशन लगी उनका भी सफाया कर दिया। ठीक है, तो यहाँ पे जो लॉन्ग्स की पोजीशन लग रही थी कि बिटकॉइन अब गेम कर चुका है, लेकिन वहाँ से फिर से एक गेम हुआ और लेवल आए पच्चीस हज़ार। अगर हम इस कैंडल को देखते हैं तो ये जो लेवल आए थे पच्चीस हज़ार पाँच सौ तक वापस आया बिटकॉइन। तो पाँच सौ छः सौ डॉलर के जो हैं पंप डंप हमने देखे, और ये सिर्फ एक गेम था, सफाया गेम है ना, कि भैया लॉन्ग वालों का भी सफाया किया जाए, शॉर्ट वालों का भी किया जाए, एक तरह से अच्छी तरह सफाया करके ना बिटकॉइन तब एक बड़ा मूव लेगा, और वही चीज़ हुई। और अभी जो लेवल है पच्चीस हज़ार सात सौ पे फिर से टिके हुए हैं। मतलब एक गेम ज़रूर हुआ है और अभी गेम होने की जो पॉसिबिलिटी है वो ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि थर्टीन सितंबर सीपीआई डेट है और उससे पहले गेम होते हैं, हर हाल में होते हैं, मार्केट गेम करता है, बिटकॉइन गेम करेगा। ठीक है, तो दस ग्यारह सितंबर वो डेट रह सकती है जब आपको गेम होते हुए दिख सकते हैं। और अभी जो है पच्चीस हज़ार सात सौ पे लेवल है, छब्बीस हज़ार को हिट किया है, तो जल्दी हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि बिटकॉइन छब्बीस हज़ार के लेवल आपको दिखा सकता है, छब्बीस हज़ार हमको देखने को मिल सकता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे पेपे के बारे में। पेपे नो डाउट वेल्स काफ़ी अच्छा खासा गेम करती हैं पेपे के अंदर, और वेल्स ने अच्छा पैसा बनाया भी है, ठीक है, पेपे से स्टार्टिंग में। और crypto whale registered two lakh forty thousand dollar in one point five trillion Pepe token sale. तो बिल्कुल वन पॉइंट फाइव ट्रिलियन पेपे की सेलिंग का यहाँ पे अपडेट है। और three wallet probably the same person deposit one point five trillion Pepe one point two million dollar के into the Binance at a loss of two lakh forty two thousand dollar. Loss कितना? दो लाख चालीस हज़ार डॉलर का, उससे ज़्यादा का। और these three wallet withdrew one point five trillion Pepe one point five four five million dollar at the time from OKEx after the Pepe team dump sixteen trillion Pepe on August twenty four.
तो पेपे में नो डाउट गेम तो होते हैं, लेकिन रिस्क बहुत ज़्यादा है और कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल crypto है। बिटकॉइन का गिरना सहन नहीं होता है पेपे से, है ना। तो 1.5 ट्रिलियन पेपे यहाँ पे सेल किए गए हैं इस वेल की तरफ से, जिनकी वैल्यू है 1.2 मिलियन डॉलर की। नेक्स्ट हम बात करेंगे शिबा इनू के बारे में। Shiba Inu rank sixth among American crypto investment, outperforming Tether, Cardano, Solana and more. तो पॉपुलैरिटी की जहाँ तक बात करते हैं, क्रेज़ की जहाँ तक बात करते हैं, अभी शिबा इनू 10% पंप कर दे तो आप देखोगे ट्रेंड होने लग जाएगा शिबा इनू। तो क्रेज़ अभी भी है, पॉपुलैरिटी अभी भी है, और अमेरिका हो या बाकी कंट्रीज़ हो, अगर अमेरिका में आप देखोगे Shiba Inu rank sixth among American crypto investment. तो अमेरिका में भी शिबा इनू को लेके काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हैं, ये बताते हैं डेटा, ठीक है। और यही एक रीज़न है कि शिबा इनू चाहे पंप कर रहा हो तब तो क्रेज़ और ज़्यादा हो जाता है, लेकिन अगर पंप ना भी कर रहा हो तब भी क्रेज़ शिबा इनू का बना हुआ है। नेक्स्ट हम बात करेंगे baby doge coin की। अभी recently sixty seventy trillion baby dogecoin burn हुए थे। इसके अलावा पाँच क्वाड्रिलियन बर्निंग का प्रपोजल तैयार है, वो भी जल्दी बर्न हो सकते हैं। लेकिन एआई की अनाउंसमेंट के साथ साथ baby doge coin इस टाइम पे थोड़ा हाइप में आ रहा है और इस बार फिर से 2.4 ट्रिलियन baby doge coin जिनकी वैल्यू 3000 डॉलर की है वो बर्न हुए हैं लास्ट 24 आवर के अंदर। और 208 क्वाड्रिलियन baby doge coin यानी 49% सप्लाई अभी तक बर्न हो चुकी है और 420 क्वाड्रिलियन है टोटल। तो अभी भी बहुत सारी सप्लाई बची हुई है, है ना, उसको भी कम करना पड़ेगा। लेकिन 208 क्वाड्रिलियन जा चुके हैं और 2.4 ट्रिलियन यहाँ पे baby doge coin बर्न हुए हैं 24 घंटे के अंदर। नेक्स्ट हम बात करेंगे मार्केट में चल क्या रहा है, क्या लिक्विडेशंस हो रहे हैं, और थोड़ा उसके बारे में जानना समझना भी ज़रूरी है। 24 घंटे में 57 मिलियन डॉलर के लिक्विडेशन हुए हैं, ठीक है। अगर मैं एक घंटे का अगर आप यहाँ पे हाल देखोगे, सबसे ज़्यादा लिक्विडेशन एक घंटे के अंदर किए हैं वर्ल्ड कॉइन ने, ठीक है। कितना? तकरीबन तकरीबन चार लाख डॉलर शॉर्ट वालों के लिक्विडेट हुए हैं। पर कॉइन पंप कर रहा है three lakh twenty thousand dollar उसने शॉर्ट वालों के लिक्विडेट किए हैं। T R B bitcoin mostly आप देखो शॉर्ट वालों की बैंड बज रही है पिछले एक घंटे के अंदर। कितने हो गए? One point thirty four million dollar liquidate हो गए शॉर्ट वालों के। चार घंटे में two million short, one million long. और अगर मैं पिछले बारह घंटे की बात करता हूँ, टोटल हुए आठ million dollar, two million long वालों के, शॉर्ट वालों के पाँच मिलियन डॉलर। तो बिटकॉइन ने बराबर बैंड बजाई है चौबीस घंटे के अंदर। तीस मिलियन है लॉन्ग वालों के और सत्ताईस मिलियन है शॉर्ट वालों के। दोनों तरफ के लिक्विडेशन किए हैं, जो पंप डंप वाला गेम हुआ है। चौबीस हज़ार ट्रेडर लिक्विडेट हुए हैं और फिफ्टी सेवन मिलियन डॉलर के लिक्विडेशन हुए हैं, ठीक है।
तो अच्छे खासे लिक्विडे लिक्विडेशन फिर से बिटकॉइन ने यहाँ पे किए हैं 24 घंटे के अंदर पूरी मार्केट। नेक्स्ट अपडेट आ रही है यूनिस्वैप को लेके। Uniswap Uni has announce the launch of Uniswap V four after the Dencun upgrade. तो एक यहाँ पे जो है upgrade, the Ethereum Dencun upgrade is currently undergoing testing on the testnet और Uniswap V four bring a host of improvement. तो यूनिस्वैप ने यहाँ पे अनाउंस कर दिया है launch of Uniswap V four, है ना, after the Dencun upgrade. Next हम बात करेंगे पॉलीगॉन मैटिक की, और पॉलीगॉन फाउंडेशन यहाँ पे मैटिक को लेके कुछ हलचल होती हुई पिछले कुछ टाइम से अगर आप देखोगे। इस Polygon Foundation selling Matic, Matic no doubt काफ़ी अच्छा खासा नीचे आया। कुछ महीने पहले बात करें तो मैटिक अच्छी परफॉर्मेंस दिखा रहा था 2022 में जब मार्केट गिर रही थी तो मैटिक में अच्छी बूस्ट हमको देखने को मिल रही थी। लेकिन we notice that Polygon Foundation का ये वाला address deposit 6 million Matic 3.35 million dollar के to Binance in the past two days, and the another address Polygon Foundation deposit 4.6 million Matic 2.75 million dollar के to Binance in the past 30 days. मतलब मिलियंस में मैटिंग मैटिक पहले भी यहाँ पे डिपॉजिट हुए Binance के ऊपर, 6 मिलियन मैटिक अब डिपॉजिट हुए हैं। तो क्या यहाँ पे सेलिंग चल रही है पॉलीगॉन फाउंडेशन की तरफ से, या फिर यहाँ पे कुछ बड़ा मूव आने वाला है पॉलीगॉन को लेके, है ना। लेकिन पॉलीगॉन फाउंडेशन के बड़े मूवमेंट हो रहे हैं पॉलीगॉन मैटिक को लेके, ठीक है। लास्ट एंड फाइनल में बात करेंगे मार्केट का सेंटीमेंट क्या चल रहा है, फियर में चल रहा है, ग्रीड में चल रहा है। Bitcoin fear and greed index की जहाँ तक बात करते हैं वो चल रहा है 41 के ऊपर, जो है न्यूट्रल अगर आप देखोगे, ठीक है। थोड़ा सा फियर, थोड़ा सा न्यूट्रल, कभी मार्केट इस तरफ होता है कभी फियर में होता है। क्यों? क्योंकि बिटकॉइन के फ्लक्चुएशन ऐसे हो रहे हैं और अभी जो लेवल चल रहे हैं वो पच्चीस हज़ार पे चल रहे हैं, मतलब बिल्कुल लो लेवल पे चल रहा है। और यहाँ से अगर और गिरा तो बिटकॉइन और नीचे जा सकता है। इसीलिए मार्केट का सेंटीमेंट थोड़ा सा डराने वाला भी है और जल्दी एक्सपेक्ट ये है कि भैया गेम हो सकता है और गेम होने वाला है, ठीक है, सीपीआई से पहले। तो आज की इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड, बाकी जो अपडेट रहेंगे वो नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर किसी भी crypto में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो हमेशा अपनी रिसर्च करें, वो बहुत ज़रूरी होती है। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।